है लो वेलकूम टो इंग्ली शुत रगजीत कुमा यहां पर एक शूटी से हम शुरुवात करने है जा रहा है इस डेली यूज की जो सेंटेंज होगी उसको आम यहां पर व्यूडियो के मातिम से आपको समझाएंगे कि कैसे बोलना है कुछ शॉर्ट सेंटेस से समशुरुवात करेंगे जैसे कि आपर पहला सेंटेस दे रखा है बहार इंतिजार करो इंतिजार का मतलब क्या होता है वेट करना बहार का मतलब क्या होता है आउट या आउसाइड ठीक है इसका मतलब क्या ह क्या हुआ वेट आउटसाइड क्या हुआ वेट आउटसाइड ठीक है दूसरा सेंटर्स है आपर मैं आ रहा हूं क्या है मैं आ रहा हूं इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब उसका उचलन कैसे करना है उसके बाद मुझे बाहर जाने दो इसका मतलब हुआ क्या पढ़ेक्ज इसको लेट में गो आउट इसका प्रॉनाशियाशन यह हुआ यह हुआ उसके बाद मैं इसे अभी करो मतलब करने को क्या बोलते हैं और अभी का मतलब क्या होता है नौ तो जाएगा इसका जो फिर आप इंडिया जीतेगा मतलब भारत और इसको इंडिया कहा जाता है जीतेने को कहा जाता है इसलिए इंडिया भी इसको क्या हो आता है इसको इंडियाथ भी हुए इसका मतलब English में कहे हुआ, you are welcome, you are welcome पर यहां पर फ्रणशेशन हो जाएंगा भूह घा यूजँ लेगा, you are welcome. लास्ट सेंटेंज है बाद में मिलते हैं बाद का मतलब क्या हो जाता है लेटर क्या हो जाता है लेटर और मिलने को क्या मोलते हैं वैसे मीट होता है लेकिन यह जो पूरा का पूरा सेंटेंज है इसके लिए एक फ्रेज अलग से दे रहता है वह यह सी यू लेटर क्यों जाए तो यहां पर पहले हिंदी सेंटेंस दे रखे होते हैं उसके बाद में इसका इंग्लिस में यहां पर दे रखा होगा इसके बाद में इसको कैसे पढ़ना है उसका यहां पर प्रणाश्रेशन दे रखा होगा इसका मुझलब यहां पर उसका उच्छारण कैसे करना है वह इसक इसे तरह से आपको ये डेली वीडियो आपको मिलते रहेंगे शॉट सेंटेंसे से संबादें और साथ साथ में हम ग्रामर की भी श्रीश जुरू करेंगे बहुत चल्दी थेंक्यों फॉर वाचिंग एंड केप शायर